Hello everyone, welcome to science and fun class 11। तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आज हम लोग cell the unit of life chapter का लेक्चर नंबर 5 डिस्कस करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। और जितने भी माइटोकॉन्ड्रिया के बाद जितने भी आ, बाकी के सेल ऑर्गेनल्स थे उसमें से कुछ सेल ऑर्गेनल्स को आज हम डिस्कस करेंगे। So let's get started with a new lecture of this chapter cell the unit of life. Now cell organelles जो यूकैरियोटिक सेल्स में प्रेजेंट होते हैं उनमें से जो पांचवा सेल ऑर्गेनल है उसका नाम है प्लास्टिड। अब ध्यान से सुनना, प्लास्टिड जो एक ऐसा सेल ऑर्गेनल है ना, वो सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है। This you have to remember, this is a must, ठीक है, ओनली इन प्लांट सेल्स, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने कौन-कौन से सेल ऑर्गेनल्स पढ़ लिए? सेल वॉल पढ़ा जो कि वो भी प्लांट सेल में सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट होता है। सेल मेम्ब्रेन पढ़ा जो कि प्लांट एंड एनिमल सेल दोनों में प्रेजेंट होता है। Then we study about the endomembrane system, उसमें हम लोगों ने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़ा, उसमें हम लोगों ने गोल्जी बॉडीज पढ़ा, लाइसोसोम पढ़ा, राइट, माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में पढ़ा। इतने सारे सेल ऑर्गेनल्स ऑलरेडी हो चुके हैं। Now we are heading towards more. तो अब हम लोग पढ़ेंगे प्लास्टिड के बारे में। क्या है plastid? It is also a double membrane bound cell organelle. जिस तरह माइटोकॉन्ड्रिया था, याद करो मैंने आप लोगों को बताया था mitochondria is also a double membrane is bound cell organelle, जिसका आउटर मेम्ब्रेन तो स्मूथ है बट इनर मेम्ब्रेन में बहुत सारी इनफोल्डिंग्स है जिसे हम क्रिस्टे बोलते हैं, और उस इनफोल्डिंग के अंदर जितना भी मटेरियल का फ्लूइड फिल्ड होता है उसे हम मैट्रिक्स कहते हैं, राइट। उन्हीं मैट्रिक्स में बहुत इनर लाइनिंग के पास छोटे-छोटे बीड्स जैसे पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम एफ वन एफ ओ पार्टिकल या फिर ऑक्सीजोम बोलते हैं। तो ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में, थोड़ा सा रिवीजन करवा दिया मैंने। अब देखो प्लास्टिड क्या है। It is mainly found in the mesophyll cells of the leaves. Mesophyll cells of the leaves. तो लीव्स कहाँ पर प्रेजेंट होंगे? प्लांट्स में प्रेजेंट होंगे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ प्लांट के सेल्स में ही प्लास्टिड प्रेजेंट होता है, not in animal cells at all. These are lens shaped, oval, spherical, discoid या रिबन लाइक ऑर्गेनल। इनके बहुत सारे शेप्स एंड साइजेस होंगे। लेंथ इसका वेरी करेगा फ्रॉम 5 टू 10 माइक्रॉन और विड्थ जो है उसकी चौड़ाई जो है वो वेरी करेगी फ्रॉम 2 टू 4 माइक्रॉन।
Their number varies from one. Example Chlamydomonas जो एक तरह का ग्रीन एल्गी है। एल्गी बहुत ही छोटा form of a plant, plant kingdom का जो सबसे, अ, प्राइमरी, सबसे, अ, मतलब, अ, क्या बोलते हैं, प्राइमेट में जो सबसे आ जाता है ना, प्राइमेट तो नहीं कहेंगे, प्राइमरी कह सकते हैं, प्राइमरी, अ, प्लांट सेल्स जो होते हैं वो एल्गी में प्रेजेंट होते हैं। तो एल्गी में क्लेमाइडोमोनास में सिर्फ और सिर्फ एक प्लास्टिड होता है, two, two to forty per cell in the mesophyll, right. चलिए, एक जो कि ग्रीन एल्गी में प्रेजेंट है और ट्वेंटी टू फोर्टी एक मीजोसिल, सॉरी, मीजोफिल सेल के एक सेल में ट्वेंटी से फोर्टी प्लास्टिड्स प्रेजेंट होना is common in higher plants also. थोड़ा सा धीरे बोलती हूँ तो थोड़ा ज़्यादा अच्छे तरीके से क्लियर हो जाता है और समझ में भी आता है, है ना। तो अब मैं थोड़ा थोड़ा धीरे ही बोलूँगी, अदरवाइज आई एम जस्ट स्टैमरिंग। लाओ, क्लोरोप्लास्ट बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। अब देखो एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, प्लास्टिड भी ना तीन तरह के होते हैं। कितने तरह के होते हैं? तीन तरह के। कौन कौन से? सबसे पहले ये थोड़ा सा वैसा हो गया ना, कंस्ट्रिक्टेड सा, रुको यहीं पे मैं बताती हूँ आप लोगों को। तीन तरह के प्लास्टिड्स होंगे। सबसे पहले क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, फिर आ जाता है क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, और फिर तीसरा आ जाता है ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। प्लास्ट, प्लास्टिड, क्रोमो, क्लोरो और ल्यूकोप्लास्ट, तीन तरह के प्लास्टिड्स प्रेजेंट होते हैं, पाए जाते हैं प्लांट के सेल्स में। अब सबसे पहले आ जाता है क्लोरोप्लास्ट, जो अब बहुत ज़्यादा फेमस हो गया है, बहुत ज़्यादा मतलब एक तरह से प्लास्टिड्स में जो इन्फ्लुएंसर्स होते हैं ना, वैसा है ये क्लोरोप्लास्ट, राइट। क्यों? क्योंकि आपको पता है क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल पिगमेंट्स प्रेजेंट होती है, वो पिगमेंट किस चीज़ में यूज होता है? फोटोसिंथेसिस कराने के लिए यूज होता है एंड सो ऑन, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। चलो, so inner membrane of chloroplast is less permeable, कम परमिएबल है, ठीक है। The space limited by inner membrane of the chloroplast is known as stroma. It contains a number of organized flattened membranous sac, जिसे हम थैलाकॉइड बोलते हैं। थैलाकॉइड क्या है? कॉइन देखा है? कॉइन, सिक्का, राइट। तो वो एक सिक्के के तरह एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं थैलाकॉइड। और उस थैलाकॉइड के जो मेम्ब्रेन में एक स्पेस कवर्ड होती है उसे हम कहते हैं ल्यूमेन, ठीक है। क्या कहते हैं? ल्यूमेन। अब देखो इस क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर देखो, ये आपके एनसीईआरटी में भी गिवन है। ध्यान से अगर आप देखो, ये क-, बहुत बार पूछा भी जाता है, आप लोगों के एग्जाम्स होंगे ना अभी, तो आपको क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम बनाने के लिए और उसे एक्सप्लेन करने के लिए पूछा जा सकता है। देयर इज अ हाई प्रोबेबिलिटी। ध्यान से देखो, क्लोरोप्लास्ट है, ठीक है, ये इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन, दो मेम्ब्रेनस, डबल मेम्ब्रेनस होती है प्लास्टिड, याद रखो इस चीज को। आउटर मेम्ब्रेन हो गया, इनर मेम्ब्रेन हो गया, ठीक है। अब ग्रैनम, थैलाकॉइड, स्ट्रोमा, लेमिली, ये वो क्या है? तो सबसे पहले हम आते हैं स्ट्रोमा में। क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो मैट्रिक्स फिल्ड होती है ना, जो फ्लूइड जैसा फिल्ड होता है, उसे हम कहते हैं स्ट्रोमा, ठीक है, उसे हम कहते हैं स्ट्रोमा। अब उन स्ट्रोमा में जैसे हर एक सेल के का जो फ्लूइड है उसे साइटोप्लाज्म बोला जाता है, और सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्म में बहुत सारे ऑर्गेनल्स तैर रहे होते हैं उन्हें सेल ऑर्गेनल बोल-, बोला जाता है। वैसे ही स्ट्रोमा में बहुत सारे सिक्के की तरह स्ट्रक्चर्स फ्लोट कर रहे होते हैं, उस सिक्के को बोला जाता है थैलाकॉइड। क्या बोला जाता है? थैलाकॉइड। और उस थैलाकॉइड के अंदर जो स्पेस फिल्ड होती है वो हो-, कहलाती है ल्यूमेन। ल्यूमेन तो थैलाकॉइड के अंदर की चीज है। अब देखो, आप एक सिक्के के ऊपर दूसरा रखोगे, दूसरे के ऊपर तीसरा रखोगे, तीसरे के ऊपर चौथा रखोगे, करते करते कॉइन्स की ना एक पाइल क्रिएट हो जाएगी। There will be a pile of coins, so that pile is known as granum. एक पाइल को ग्रैनम बोलते हैं। बहुत सारे पाइल्स ऑफ कॉइन्स होंगे तो उसे ग्रैना बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ग्रैना। हर एक ग्रैनम किस चीज से बना हुआ है? थैलाकॉइड से बना हुआ है। बहुत सारे थैलाकॉइड के पाइल्स कंस्टिट्यूट करते हैं ग्रैनम। बहुत सारे ग्रैनम को कहते हैं ग्रैना, और हर एक ग्रैनम एक दूसरे ग्रैनम से अटैच्ड होता है थ्रू स्ट्रोमा लैमेली। देख रहे हो, ये जो चैनल्स हैं, ये जो पाइपलाइंस है, इससे एक ग्रैनम दूसरे ग्रैनम से अटैच्ड होता है। This is known as stroma lamellae. अब हर एक, अ, आप लोगों को वो याद हो गया, सारे के सारे आपको समझ में आ गए लेबलिंग्स, राइट। चले आगे। Now chlorophyll pigment are present in the thylakoid. कहाँ पे प्रेजेंट होगा क्लोरोफिल पिगमेंट? थाइलाकॉइड में। थाइलाकॉइड क्या है? कॉइन की तरह एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है। बहुत सारे थाइलाकॉइड की जब पाइल्स इकट्ठा हो जाती है, एक पाइल इकट्ठा हो जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं ग्रैनम। चलो, सी यहाँ पर लिखा भी है, thylakoids are arranged in stacks called grana और the integral thylakoids. These are flat membranous tubules called the stroma lamellae connecting the thylakoids of the different grana. हर एक थाइलाकॉइड को दूसरे दूसरे ग्राना के थाइलाकॉइड्स को आपस में कनेक्ट करने वाला जो एक चैनल है, एक ट्यूब्यूल है, उसे क्या कहेंगे? Stroma lamellae. The stroma contains small double stranded circular DNA molecule. Very important, wait, इसे मुझे रेड से मार्क करना पड़ेगा। Double stranded circular DNA molecule, ribosomes and enzymes for the synthesis of carbohydrate and protein. अभी तक हम लोगों को बस इतना पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया के पास उसका खुद का डीएनए होता है, उसका खुद का राइबोसोम होता है, उसका खुद का एंजाइम होता है, तो दैट इज वाई वो बिल्कुल सेल्फ सफिशिएंट है, उसे किसी की भी ज़रूरत नहीं है। वैसे ही यहाँ पर प्लास्टिड्स में भी होते हैं, प्लास्टिड्स के पास भी खुद के डीएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं, डीएनए स्ट्रैंड्स होते हैं, डबल स्ट्रैंडेड वो भी, एंड राइबोसोम्स एंड एंजाइम्स होते हैं। Those enzymes are used for the synthesis of carbohydrates and proteins. Now, the ribosomes of the cla-, chloroplast are smaller than the cytoplasmic ribosome. ये तो डेफिनेटली, ये तो मतलब ऑब्वियस है, है ना, जो हमारे साइ-, हमारे हर एक सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर जो, अ, राइबोसोम्स प्रेजेंट होंगे थोड़े से ज़्यादा डेवलप, वही राइबोसोम्स प्रोटीन की सिंथेसिस कराते हैं, है ना, वो थोड़े ज़्यादा डेवलप्ड होंगे, तो वो कैसे होंगे? वो एट्टी एस राइबोसोम्स होते हैं। और जो राइबोसोम्स आपके प्लास्टिड में प्रेजेंट होता है वो क्या होता है? थोड़े से छोटू से होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं? सेवेंटी एस टाइप ऑफ राइबोसोम्स होते हैं। नाउ आ जाते हैं राइबोसोम पे। राइबोसोम की बात हो ही रही है भैया, तो आ जाओ ना राइबोसोम्स पे, एक बार देख लो क्या है ribosome. So these are the non membranous granular structure composed of ribonucleic acid. किससे बना हुआ है? आरएनए और प्रोटीन से बना हुआ है। डीएनए आरएनए तो आप लोग को पता ही होगा, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड डीएनए और राइबोन्यूक्लिक एसिड दैट इज आरएनए, ठीक है। दोनों क्या होता है? जेनेटिक मटेरियल का काम करता है। मतलब आरएनए से प्रोटीन जब बनेगा तो वो प्रोटीन हर एक इंसान के अलग-अलग ट्रेट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। Now George Palade was the one who first observed ribosome in 1953। यहाँ पर देखो न्यूक्लियस के चारों तरफ आसपास क्या प्रेजेंट है?
क्या प्रेजेंट है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रेजेंट है। कौन से टाइप का endoplasmic reticulum? Rough endoplasmic reticulum, जिसके ऊपर छोटी-छोटी ग्रैनुलर स्ट्रक्चर है, बीड लाइक स्ट्रक्चर है। ये क्या है? फ्री राइबोसोम है। उसको थोड़ा सा जूम इन अगर आगे करके देखें, यहाँ से जूम इन करके यहाँ पर देखें तो ये देखो, दिस इज फ्री राइबोसोम जो एसोसिएटेड है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ। राइबोसोम के दो यूनिट्स होते हैं। क्या होते हैं? राइबोसोम के दो यूनिट्स होते हैं, सब यूनिट हम बोल सकते हैं। पहला सब यूनिट होता है सिक्सटी एस का, जो कि थोड़ा लार्ज होता है साइज में, और दूसरा सब यूनिट होता है फोर्टी एस का, जो कि थोड़ा सा स्मॉलर होता है साइज में as compared to sixty S. So they together form eighty S ribosome. अब यहाँ पर एस का मतलब क्या होता है? रुको, S is sedimentation coefficient, या फिर इसे स्वेडबर्ग्स यूनिट भी बोलते हैं। सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट या स्वेडबर्ग्स यूनिट, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि 60 प्लस 40 तो मैम 100 होता है ना, यहाँ पर 80 क्यों लिखा हुआ है? तो बेटा जब दो सब यूनिट्स आपस में एक दूसरे से एसोसिएटेड होती हैं तो उन दोनों सब यूनिट्स के कुछ पार्ट्स आपस में एम्बेडेड हो जाते हैं, तो दिखने में तो वो क्या है, वो दिखने में तो थोड़ा सा एज कंपेयर टू अलग-अलग अगर आप करोगे तो वो छोटा ही हो जाएगा ना, जब आपस में एक दूसरे के अंदर ही धंस चुके होंगे। एंड इतना लॉजिक में आपको जाना भी नहीं है, ठीक है, आपको सिर्फ इतना समझना है कि sixty S sub unit plus forty S sub unit दोनों को मिलाकर हम eighty S sub unit, eighty S unit का राइबोसोम फॉर्म करते हैं, और वो एटी एस राइबोसोम्स यूकैरियोटिक सेल्स में पाया जाता है। सेवेंटी एस राइबोसोम्स प्लास्टिड्स में पाए जाते हैं, जो कि यूकैरियोटिक सेल का एक सेल ऑर्गेनेल है, और प्रोकैरियोटिक सेल्स में पाए जाते हैं। सी, सी इसमें, इसमें ये स्मॉलर यूनिट है, this is the large unit, और उसके और भी ज़्यादा अगर आप कंपोनेंट निकालोगे तो इतने सारे आरएनए होते हैं, इतना प्रोटीन होता है एंड एवरीथिंग। तो आपको इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है because this is not in the syllabus also.
बच्चों आ जाते हैं अब हम लोग सेवेंथ सेल ऑर्गेनेल पर, एंड दैट इज साइटोस्केलेटन। क्या होता है साइटोस्केलेटन? एक नेटवर्क है फिलामेंटस प्रोटीनेशियस स्ट्रक्चर का जो प्रेजेंट होता है हमारे साइटोप्लाज्म में। किस चीज का बना होता है? लिखा है ना प्रोटीनेशियस, तो प्रोटीन का ही बना होगा। प्रोटीन से बना हुआ एक फिलामेंट के जैसा स्ट्रक्चर और उसका भी नेटवर्क जब प्रेजेंट होता है हमारे सेल में, हमारे सेल के साइटोप्लाज्म में, उसे हम कहते हैं साइटोस्केलेटन। क्या प्रोवाइड करेगा? Mechanical support, motility, maintenance and shape of the cell etcetera. इन सब चीजों के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है। देख रहे हो यहाँ पर कैसा इसका नेटवर्क प्रेजेंट है। थोड़ा सा जूम इन करोगे तो ऐसे इसके फिलामेंट्स होते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं, एक्टिन के फिलामेंट्स होते हैं। So now coming to cilia and flagella, cytoskeleton very easy, network है फिलामेंटस प्रोटीनेशियस स्ट्रक्चर का जो प्रेजेंट होता है हमारे साइटोप्लाज्म में, और क्या करता है? मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, मोटिलिटी प्रोवाइड करेगा और शेप को मेंटेन करेगा। Cilia and flagella, cilia and flagella का नाम आप लोगों ने कई बार सुना भी होगा। आप लोगों ने जब प्रोकैरियोटिक सेल्स के बारे में पढ़ा होगा, जब आपने बैक्टीरियाज के बारे में पढ़ा होगा, तो आपने पढ़ा होगा फ्लैजेला एंड सीलिया प्रेजेंट होते हैं। अब क्या है flagella and cilia? They are hair like outgrowths of the cell membrane. बाल की तरह उनके आउटग्रोथ्स प्रेजेंट होते हैं, छोटे-छोटे फाइन हेयर की तरह उनके आउटग्रोथ्स होते हैं। Cilia is small structure which work like oars, causes the movement of cell और सराउंडिंग फ्लूइड। ठीक है, कैसा वो काम कर रहा है, उसका रोल क्या है? सेल को मूव कराना। ठीक है, वो सेल जो किसी भी सराउंडिंग फ्लूइड में प्रेजेंट है उस सेल के मोशन के लिए, लोकोमोशन के लिए यूज किया जाता है cilia. What is flagella? It is much longer. Cilia छोटे-छोटे फाइन थ्रेड्स की तरह होते हैं एंड फ्लैजेला थोड़े से लंबे होते हैं। That is much longer and it is responsible for cell का movement. Flagella of prokaryotes and eukaryotes are structurally different. कैसे डिफरेंट है आगे चलो अभी हम लोग वो भी पढ़ेंगे। ठीक है, बेसल बॉडी होती है और एक्सोनीम की बॉडी दोनों की बनी हुई होती है। अब देखो सीलियम एंड फ्लैजेलम, सीलिया और फ्लैजेला वर्ड जो है वो प्लूरल है। अगर हम एक सिंगुलर, एक सिंगल सीलिया की बात करें तो उसे हम सीलियम बोलते हैं और एक सिंगल फ्लैजेला की बात करें तो उसे हम फ्लैजेलम बोलते हैं। It is covered by plasma membrane obviously.
ठीक है। तो क्योंकि वो सेल का आउटग्रोथ है ना, वो आउटर एक्सटेंशंस में प्रेजेंट है, सेल के बाहर प्रेजेंट है, तो वहां पे वो कवर्ड होगा ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। देयर कोर, यानी कि वो एक्सोनीम का जो बना हुआ है ना, उसका जो कोर पार्टिकल है उसमें बहुत सारे माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जो पैरेलली रन करते हैं अलोंग द एक्सिस। ये देख रहे हो आप लंबे लंबे से इसके कोर पार्टिकल्स, तो ये क्या है, दीज आर द एक्सोनीम। 9 पेयर्स होते हैं उसके डाउटलेट्स के जो अरेंज्ड होंगे पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स में। एक पेयर होगा सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल का और इसी को हम कहते हैं 9+2 का अरेंजमेंट। यहाँ पर जब आप देखोगे तो दो दो के पेयर में डाउटलेट्स जिसे हम कह रहे हैं, दो दो के पेयर में ये प्रेजेंट होते हैं। कितने? 9 होते हैं प्रेजेंट, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो 9 माइक्रोट्यूब्यूल्स के डाउटलेट्स प्रेजेंट होंगे चारों तरफ और एक सिंगल डाउटलेट यानी कि दो माइक्रोट्यूब्यूल्स कहाँ पे प्रेजेंट होंगे? सेंट्रल पोजीशन पे, तो उसे हम क्या कहेंगे? सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल, और इसी को कहते हैं 9+2 एरे अरेंजमेंट। देखो दो दो के पेयर में प्रेजेंट है माइक्रोट्यूब्यूल्स, कितने? टोटल 9 डाउटलेट्स, राइट। और यहाँ पर सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स भी दो के, मतलब, अ, एक पेयर में यानी कि दो नंबर्स, राइट। तो ये ऐसा अरेंजमेंट होता है इसका। अब आगे चलो, central tubules are connected by bridges and are enclosed by central sheath. किससे कनेक्ट होता है? सेंट्रल ब्रिज से कनेक्ट होता है ये वाला पोर्शन जो है, और क्या इन किससे एनक्लोज्ड है? सेंट्रल शीथ से एनक्लोज है। It is connected to one of the tubule of each peripheral doublet by a radial spoke. Radial spoke देखो ये किससे कनेक्टेड है? हर एक रेडियल स्पोक, हर एक माइक्रोट्यूब्यूल के बाहर एक रेडियल स्पोक निकला हुआ होगा। यहाँ पर देखोगे जितने भी डाउटलेट हैं दो दो के पेयर में जो प्रेजेंट है ना, चारों तरफ पेरिफेरल एरे में जितने भी माइक्रोट्यूब्यूल प्रेजेंट है, हर एक पेयर के एक किसी एक माइक्रोट्यूब्यूल के पास एक रेडियल स्पोक होगा, वो कनेक्टेड होगा किससे? सेंट्रल शीट से कनेक्टेड होगा, ठीक है, सेंट्रल ब्रिज से कनेक्टेड होगा। सो दस देयर आर 9 रेडियल स्पोक्स। तो अगर हर एक पेयर में एक एक रेडियल स्पोक है तो कितने टोटल पेयर्स हैं? 9 रेडियल स्पोक्स, ठीक है। टोटल 9 पेयर्स होंगे तो 9 रेडियल स्पोक्स प्रेजेंट होंगे। The peripheral doublets are also interconnected by linkers. Linkers से भी वो कनेक्टेड होते हैं। Cilium and flagellum emerge from centriole like structure जिसे हम बेसल बॉडी बोलते हैं। Basal body is very important. Cilium और फ्लैजेलम कहाँ से निकल रहे हैं? सेल में से जिस पोर्शन से वो इमर्ज हो रहे होते हैं ना, उसे हम बेसल बॉडी कहते हैं। क्या कहते हैं? बेसल बॉडी। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आपका मैक्सिमम जो सेल ऑर्गेनल है वो कवर हो चुका है। बाकी कुछ न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अलावा कुछ छोटे-मोटे और, अ, सेल ऑर्गेनल्स बचे हैं जो हम लोग अगले सेशन में कंप्लीट करके ये चैप्टर फिनिश कर देंगे। एंड ऑल्सो मैं आप लोगों को लास्ट लेक्चर में, यानी कि अगला जो लास्ट लेक्चर होने वाला है इस चैप्टर का, अ, लेक्चर नंबर 6, उसमें मैं आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज भी करा दूंगी जिससे आपका अच्छा खासा प्रैक्टिस हो जाएगा। चलो बच्चों, एक बार और हम लोग ना सारे के सारे, अ, सेल ऑर्गेनल्स को अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले आ जाता है प्लास्टिड। प्लास्टिड क्या है? डबल मेम्ब्रेनस बाउंड स्ट्रक्चर है जो ज़्यादातर किसी भी प्लांट सेल में, प्लांट सेल में, अ, प्रेजेंट होगा, स्पेशली मीजोफिल सेल्स में प्रेजेंट होगा जो लीव्स में होती हैं। लीव्स में यूजुअली, अ, सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस कहाँ होता है? लीव्स में होता है, क्योंकि वो ग्रीन कलर के होते हैं एंड ओपन होते हैं, तो वहाँ सबसे ज़्यादा मीजोफिल सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं और जहाँ जहाँ पर भी मीजोफिल सेल्स होंगे वहाँ पे प्लास्टिड होगा ही होगा। अब कैसा होता है ये? लेंस शेप का होता है, ओवल भी होता है, स्फेरिकल भी होता है एंड डिस्कॉइड, रिबन लाइक, बहुत सारे टाइप्स का होता है। लेंथ इसकी बहुत वेरी करती है और इसका नंबर भी वेरी करता है। एक, एक प्लास्टिड, एक सिंगल प्लास्टिड प्रेजेंट होता है ग्रीन एल्गी में और हायर प्लांट्स में जाते जाते 20 से 40 नंबर तक भी ये प्रेजेंट होता है। इनर मेम्ब्रेन को, इनर मेम्ब्रेन जो है ना क्लोरोप्लास्ट का, वो थोड़ा सा कम परमिएबल होता है। अच्छा, उससे पहले प्लास्टिड कितने टाइप के होते हैं? 3 टाइप के होते हैं। सबसे पहला क्लोरोप्लास्ट, दूसरा है क्रोमोप्लास्ट और तीसरा है ल्यूकोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट के बारे में तो यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है कि, अ, क्लोरोप्लास्ट भी डबल मेम्ब्रेनस है, outer membrane, inner membrane. Inner membrane के अंदर जो पूरा फ्लूइड फील्ड है उसे स्ट्रोमा कहते हैं। उसके अलावा कॉइन जैसी structure, disc like structure, flattened sac like structure जिसे हम थाइलाकॉइड कहते हैं, वो प्रेजेंट होती है और उसके अंदर ल्यूमेन फील्ड होता है। थाइलाकॉइड के जब बहुत सारे पाइल इकट्ठे हो जाते हैं तो उसे हम ग्रैनम बोलते हैं या ग्रैना बोलते हैं। ग्रैना के थाइलाकॉइड्स एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं स्ट्रोमल लैमेली के थ्रू, और जो क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होता है जो फोटोसिंथेसिस के लिए मेजरली रिस्पॉन्सिबल है, वो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन के ऊपर प्रेजेंट होता है। This is all about chloroplast. अब क्लोरोप्लास्ट के अलावा जो क्रोमोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट तो आपको पता है कि green pigment, chlorophyll pigment present होगी। क्रोमोप्लास्ट में ग्रीन के अलावा बाकी जितने भी पिगमेंट्स होते हैं ना वो प्रेजेंट होता है। जैसे कि हमारे किसी भी तरह के प्लांट में जो फ्लावर्स खिलते हैं वो फ्लावर्स कितने ज़्यादा ब्राइटली कलर्ड होते हैं, अलग-अलग डिफरेंट कलर्स के होते हैं, कभी-कभी शेड्स में भी प्रेजेंट होते हैं। तो जितने भी कलर्स आप किसी भी प्लांट में ऑब्जर्व करते हो, एक्सेप्ट फॉर ग्रीन वो सारे कलर्स कौन दे रहा होता है? क्रोमोप्लास्ट दे रहा होता है, वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। ल्यूकोप्लास्ट एक ऐसा प्लास्टिड है जो किसी भी तरह का कलर या पिगमेंट कैरी नहीं करता। इंस्टेड ऑफ एनी कलर और पिगमेंट वो फैट और ऑयल्स वगैरह स्टोर करके रखता है ताकि फ्यूचर में यूज किया जा सके प्लांट सेल के द्वारा। तो this is all about plastid. आगे चलते हैं राइबोसोम के बारे में। राइबोसोम एक लौता ऐसा, एक लौता नहीं, एक ऐसा सेल ऑर्गेनेल है जिसका कोई मेम्ब्रेन नहीं है। It is not membrane bound cell organelle, non membranous होती है और किस चीज की बनी होती है? आरएनए एंड प्रोटीन की बनी हुई होती है। राइबोसोम के दो मेजर सब पार्ट्स होते हैं या सब यूनिट्स होते हैं। तो जो बड़ा वाला सब यूनिट होता है वो सिक्सटी एस का बना होता है, जो छोटा वाला सब यूनिट होता है वो फोर्टी एस का बना होता है और दोनों को कंस्टिट्यूट करके एक यूकैरियोटिक सेल के राइबोसोम को हम एट्टी एस राइबोसोम बोलते हैं, जिसमें एस जो है वो है सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट या फिर स्विडबर्ग्स यूनिट। शेप आप लोगों को पता चल ही गया है। आगे चलते हैं साइटोस्केलेटन में। साइटोस्केलेटन कुछ नहीं बल्कि प्रोटीन का बना हुआ एक फिलामेंट जैसा दिखने वाला एक स्ट्रक्चर है जो हमारे साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है और हमारे सेल को मैकेनिकल सपोर्ट और रिजिडिटी एंड शेप वगैरह प्रोवाइड करता है। Cilia and flagella, these are the hair like outgrowth of the cell membrane. Cell membrane के बाहर जो आउटग्रोथ निकली हुई होती है उसे हम सीलिया और फ्लैजिला बोलते हैं। सीलिया कंपैरेटिवली काफी स्मॉल एंड थिन, बहुत ही fine hair like structure present, present होता है हमारे आउटर, अ, सेल में और ये सेल को हमारे सराउंडिंग फ्लूइड से मूव करने के लिए हेल्प करता है। फ्लैजिला कंपैरेटिवली लॉन्ग होता है, जो प्रेजेंट होगा सीलिया के कंपैरेटिवली लॉन्गर होगा और वो सेल के मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। प्रोकैरियोट्स में जो फ्लैजिला प्रेजेंट होता है वो डिफरेंट होता है उन फ्लैजिला में जो यूकैरियोट्स में प्रेजेंट होते हैं। दोनों फ्लैजिला और सीलिया हमारे प्लाज्मा मेम्ब्रेन से कवर्ड होते हैं। उसका जो कोर है जिसे हम एक्सोनीम बोलते हैं वो बहुत सारे माइक्रोट्यूब्यूल से बना हुआ है। माइक्रोट्यूब्यूल याद करो क्या बताया था, filamentous proteinaceous structure running parallel to the long axis. तो वो जो एक्सोनीम है ना वो किस चीज का बना हुआ है, नौ पेयर जो पेरीफेरी में किनारे किनारे नौ पेयर माइक्रोट्यूब्यूल्स के होंगे और सेंट्रल में एक पेयर माइक्रोट्यूब्यूल का होगा। तो ऐसा स्ट्रक्चर होता है एक्सोनीम का। तो इसीलिए इसे नाइन प्लस टू का एरे या अरेंजमेंट बोलते हैं। सेंट्रल शीथ प्रेजेंट होती है, रेडियल स्पोक यानी कि नौ पेयर में हर एक पेयर के किसी एक माइक्रोट्यूब्यूल में एक रेडियल स्पोक होगा, वो रेडियल स्पोक कनेक्ट करेगा सेंट्रल, अ, यहाँ सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल या फिर सेंट्रल ब्रिज को, ठीक है। तो दिस इज बच्चों all about today's lecture. This is बच्चों all about, this is all about today's lecture. I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई। मैं थोड़े-थोड़े सेल ऑर्गेनल्स लेकर ही आगे बढ़ रही हूँ, इसलिए ताकि आपको सब कुछ घोच-पोच ना हो जाए और सारी चीज़ें मिक्सअप होके दिमाग में, अ, बिल्कुल खिचड़ी ना बन जाए। हर एक चीज़ को धीरे-धीरे स्लोली स्लोली कवर करते हुए हम लोग आगे चलेंगे। एंड मोस्ट प्रोबेबली अगला जो लेक्चर होगा हमारा the cell the unit of life का, वो इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होगा, जिसमें मैं बचे हुए जितने भी सेल ऑर्गेनल्स हैं और प्लस यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स के बीच का डिफरेंस और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और भी जो रह गए होंगे वो सारी चीज़ें मैं डिस्कस करके आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस भी दूंगी, एमसीक्यूज भी दूंगी और हम लोग साथ में इसी क्लास में ही डिस्कस करेंगे उसे। सो आई होप बच्चों today's lecture was, uh, clear to you and you enjoyed it. अगर अच्छा लगा हो then please give a like, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। कहीं पर भी ऐसा कुछ था जो आपको नहीं समझ में आया हो तो please comment on the comment box, I am ready to reply you all and जो भी डाउट्स है वो सारे आपके क्लियर हो जाएंगे। So thank you so much, have a nice day and take care.